चेप्टर फाइव प्रोफित लोज और डिसकांट वर्कशिट वन कोस्टन नमबर फाइव बाइव एक शोपकिपर है उसने थर्टी फाइव ग्रीटिंग कार्ड बेचे और उसको लोज हो गया कितना कितना लोज हुआ उसने कंडिशन देदी एसपी और फाइव ग्रीटिंग कार्ड जितना फाइव ग्रीटिंग कार्ड का एसपी था उतना उसको लोज हो गया हमने निकालना लोज और उसका लोज प्रसेंट निकालना है अब देखो इस कोस्टन में कुछ भी नहीं दिया हुआ है ना प्रोफिट प्रसेंट दिया तो इस question को कैसे करेंगे, इस question को let करके करेंगे, अब देखो, उसे ने बेच्चे थे 35 card, तो इसलिए हम SP माल लेंगे, let SP of 1 greeting card, 1 greeting card का SP हमने माल लिया 1 rupees, तो 35 greeting card का SP कितना होजेगा, 35, एक card 1 rupees का, तो 35 कितना होजेगा, 35 रूपीज के, और उसको loss कितना हुआ है, ये condition इसने द लोस कितना होजेगा, SP of 5 greeting cards के equal होजेगा, जितना 5 greeting card का SP है, उतना उसको loss होजेगा, एक greeting card 1 rupees का, तो 5 greeting card 5 rupees के होजेगे, ये क्या आगया हमारा, loss आगया, इसने यही कहा था, तो 5 rupees के आगया, loss आगया, अब हमें SP पता लग गया, loss पता लग गया, तो CP कैसे निकलेगा, CP of 35 greeting card, आगर CP निकालना हो, तो SP में हम क्या आड़ कर देंगे, SP में हम loss आड़ कर देंगे, SP plus loss वो क्या आगया, हमारा CP, यानि कि उसने 40 rupees की वो चीज लाया था, 35 की उसने बेची, और 5 rupees का उसको क्या हो गया, loss हो गया, यानि कि जब CP निकालना हो, जब हमें SP और CP पता हो, और जब हमें SP और loss पता हो, और CP निकालना हो, तो SP में loss एड़ कर दो, SP में loss एड़ कर दिया, हमारे पास क्या आगया, CP आगया, अब हमारे पास CP पता लग गया, loss पता लग गया, दोन्नों चीजें पता लग गी, CP और loss, CP और loss से हम क्या निकाल सकते हैं, loss प्रसेंट निकाल सक हैं तो लोज प्रेसंट का फर्मूल रोता है लोज अपॉन सी पी इंटी हंडरेड तो लोज किलेगा फाइब रखो रखो इन्टो हंडरेड यह आप इसकी कटिंग कर दो जो से जिरो कटो गई तो हमारे पास आगया तू फाइव जा टैन 2 2 जा 4 और ये 5 कटनी होगा था 5 5 जा 25 हमारे पास आगा 25 by 2 25 by 2 ये हमारा क्या आगया आंसर आगया इसको भी आगर आगे डिवाइड करना हो तो ऐसे डिवाइड कर सकते हैं 25 को 2 से 2 1 जा 2 5 2 2 जा 4 1 तो 12 whole 1 by 2 12 whole 1 by 2 परसेंट ये क्या आगया इसका क्या आगया लोस परसेंट हमने निकाल दिया ये हमारा क्या आगया आंसर आगया ठीक है अब देखो अगला कोस्टन करते हैं कोस्टन नमबर 6 और ये इस एकसरसाइज का लास्ट कोस्टन है देखो एक आदमी था उसने क्या करावी बनाना खरीदे है ठीक है खरीदे है कितने के 10, 4, 45 45 रूपीज के 10 बनाना 45 रूपीज के 10 बनाना खरीदे and sold at the rate 1 dozen बनाना 4 और उसने बेचे किसी रेट पर है 1 dozen का मतलब 12 बनाना ठीक है 1 dozen का मतलब 12 बनाना कितने के बेचे है 51 के बेचे है ठीक है खरीदे कितने के 45 रूपीज के 10 बनाना और 51 रूपीज के 12 बनाना बेचे हैं दोबारा से देख लो 45 रूपीज के 10 बनाना उसने खरीदे हैं और 51 रूपीज के 12 बनाना उसने बेचे हैं हमने बताना है उसको gain हुआ या loss हुआ ठीक है तो हम कैसे करेंगे इस question को एक-एक बनाना का CP और SP निकाल लेंगे एक से भी हमारा क्या निकल जाता है loss या gain percent निकल जाता है अगर हमें एक चीज का भी निकाल लेंगे जो एक चीज का loss या gain percent होगा वही 10 का या 12 का होगा किसी का भी ऐसे question हम कैसे करेंगे कि एक चीज का CP या SP निकाल लेंगे उससे हमें पता लग जागा जो कैसे करना है CP of 10 bananas CP of 10 bananas 10 banana का CP कितना था 45 रुपीज था तो 1 banana का कितना होगा 1 के लिए क्या करते है डिवाइड 45 को 10 से डिवाइड कर दिया तो हमारे पास आ गया 4 रुपीज 50 पैसे 4 रुपीज 50 पैसे ऐसे SP of 12 banana 1 dozen banana कितने के पेचे थे 50 रुपीज थे SP of 12 bananas रुपीज 51 SP of 1 banana 1 के लिए क्या करते है डिवाइड 50 1 को 12 से डिवाइड कर दो 51 को 12 से डिवाइड किया हमारे पास आ गया 4.25 4.25 अब देखो CP of 1 banana इतना है SP of 1 banana इतना है अब देखो SP कम है ज्यादा इस से हमने देखा कि SP तो क्या है कम है और CP ज्यादा है यानि कि उसको क्या हो गया लोस हो गया ठीक है तो लोस हो गया लोस निकालो CP में से SP मैनस कर दो 450 में से 4.50 में से 4.25 मैनस कर देंगे माइनस तो करना आता होगा 4.50 में से 0.25 माइनस कर देंगे तो हमारे पास पचेगा 4.50 में से 4.25 माइनस करेंगे तो हमारे पास पचेगा 0.25 ठीक है अब यह हमारे पास आगया लोस यह हमारे पास था क्या CP लोस और CP से क्या निकल जाएगा लोस प्रसेंट निकल जाएगा, जोकि लोस प्रसेंट का फर्मूला होता है, लोस अपोन CP मल्टिप्लाई 100, लोस की जगा लोस रखो, CP की जगा CP रखो, इन 200, ठीक है, अब इस question को कैसे करना है देखो, एक तो इसके निचे 100 लगाओ, इसके निचे भी 100 लगाओ, फिर इस question को करो, ठीक है, ऐसी भी होजेगा, या फिर point के बाद 2 number है, इधर भी point के बाद 2 number है, point के बाद 2 digit है, point के बाद 2 digit है, तो digit, अगर number of digit equal हो, तो point हट जाता है, ठीक है, इस point के बाद भी 2 digit है, इस point के बाद भी 2 digit से decimal से decimal cancel हो जाता है ठीक है जब digit equal हो जब digit क्या हो number of digit क्या है equal हो point के बाद two digit है इस point के बाद भी two digit है तो point से point हट जाएगा तो क्या रहा गया 25 by 40 रहा गया into 100 अब इसकी बस हमने क्या करनी है cutting करनी है हमारा question हो जाएगा 0 से हो गया 0 cut 5 5 जा 25 5 9 जा 45 5 10 5 जा 50 50 by 9 50 को 9 से divide करेंगे तो पूरा पूरा divide नहीं होगा remainder भी बच्चाएगा तो हमारे पास अंसर आएगा 5 whole 5 by 9 परसेंट तो उसको पूरे सोद्धे पे कितना loss हो गया कितना loss परसेंट हुआ 5 whole 5 by 9 परसेंट का उसको क्या हो गया उसको loss हो गया ठीक है अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो चैनल को subscribe कर लेना और वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ share कर देना और like करना मत भूलना next वीडियो में मिलेंगे तब तक के लिए नमस्कार कर दोbas है ब preconहर है कर दोbas है